नमस्कार, आप देख रहे हैं Rajya Sabha TV. आपके साथ मैं हूँ अंकिता और सबसे पहले एक नजर डालेंगे इस वक्त की हेडलाइंस पर। केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान ने ली राज्यसभा की सदस्यता की शपथ। शून्यकाल के दौरान सदस्यों ने उठाए सूखा संकट और पर्यावरण समेत जनहित से जुड़े कई अहम मुद्दे। केंद्रीय उत्पाद शुल्क और सेवा कर से संबंधित सीएजी की रिपोर्ट भी पेश। जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन बिल 2019 समेत दो विधेयक सदन की कार्यसूची में शामिल। जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में खाई में गिरी बस, 30 से ज्यादा की मौत, कई जख्मी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हादसे पर जताया दुख। जल संकट से निपटने के लिए केंद्र सरकार के जल शक्ति अभियान की आज से शुरुआत। देश के 255 जिलों में जल संरक्षण, संचयन और भूजल स्तर को बढ़ाने के उपायों पर होगा काम। प्रधानमंत्री की स्वच्छता की तरह जल संरक्षण को भी जन आंदोलन में बदलने की अपील। कड़ी सुरक्षा के बीच वार्षिक अमरनाथ यात्रा का शुभारंभ। पवित्र गुफा में बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए पहला जत्था रवाना। बालटाल और पहलगाम दोनों रास्तों पर श्रद्धालुओं के लिए सभी तरह के इंतजाम। भगवती नगर बेस कैंप से दूसरा जत्था बालटाल और पहलगाम के लिए रवाना। क्रिकेट विश्व कप में श्रीलंका और वेस्टइंडीज के बीच मुकाबला आज चेस्टरले स्ट्रीट में आमने सामने होंगी दोनों टीमें। मेजबान इंग्लैंड ने 31 रन से हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली ने कहा, अगले मैच में सुधारेंगे गलतियाँ। राज्यसभा में आज शून्यकाल और प्रश्नकाल सुचारू तरीके से चला। शून्यकाल के दौरान सदस्यों ने जनहित से जुड़े कई अहम मुद्दे उठाए। आरजेडी सांसद मनोज कुमार झा ने पुणे में दीवार गिरने से मजदूरों की मौत का मुद्दा उठाया, जिसके जवाब में केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि जिम्मेदार दोनों बिल्डर को गिरफ्तार कर लिया गया है। हादसे में मारे गए लोगों के परिजनों को पांच-पांच लाख के मुआवजे का ऐलान भी किया गया है। कांग्रेस के जयराम रमेश ने ग्लेशियर का मुद्दा भी उठाया।
बीते दिनों पुणे में पंद्रह मजदूर मर गए सर, और उनकी मौत मैं मानता हूँ मानव निर्मित है, ये प्राकृतिक मौत नहीं है।
कल मैं पुणे में था और मैंने जो इसमें दो जख्मी हॉस्पिटल में है और जिनका ऑपरेशन हो रहा है आज, तो उनकी भी मुलाकात की। इसमें दोनों बिल्डर्स जो है रिस्पॉन्सिबल, उनको गिरफ्तार किया है सभी क्षेत्रों के एक्सपर्ट और अधिकारियों की कमेटी नियुक्त की है और ये सारे बॉडीज जो थे वो एयरफोर्स के स्पेशल फ्लाइट से वहाँ पहुँचे हैं और सबको जो पाँच पाँच लाख रुपए की राशि देना है उसके लिए भी उनके वही के कलेक्टर, बिहार के कलेक्टर्स को बताया गया है कि जल्दी नाम ऑथेंटिकेट करके भेजे ताकि उनके यहाँ
जनरल जनरल मंत्री जी जनरल पॉलिसी।
जनरल पॉलिसी इसमें यह है कि ये एकदम सच है कि खासकर मजदूर जो काम करते हैं कंस्ट्रक्शन पर, उनके रख रखाव के नियम और कड़ाई करनी चाहिए। और मैं भी अधिकारियों के साथ वहां भी मीटिंग करूंगा, लेकिन संबंधित मंत्रालय को भी हम लिखेंगे।
There are over 10,000 glaciers in the Indian side of the Himalayan ecosystem. Some glaciers like the Siachen may well be advancing, while some others like Gangotri Glacier may be retreating, but at a slower rate. But it is beyond doubt that the overwhelming majority of the Himalayan glaciers are losing their ice. In recent days, sir, and this is what prompts the zero hour, in recent days, media all over the world has headlined a study based on American spy satellite data that reveals that the rate of melting of numerous Himalayan glaciers has doubled during the last 15 years as compared to the previous 15 years.
Sir, but for the past few years, because of monsoon failure and the depletion of groundwater and lack of full water flow in the Kaveri River, the region is suffering very much, sir, and people are uh, quitting agriculture. Sir, agriculture is the largest employment gener- generating sector in the country. In this situation, already the farmers are suffering, they are committing suicide, and protection is very less, and we are suffering for lack of food. In this situation, sir, the government of India is bringing in hydrocarbon wells. They are uh, digging very deep bore wells to extract hydrocarbon. Because of which, sir, already the water, groundwater is, uh, uh, we are getting groundwater at the level of 100 meters to 200 meters. But now the hydrocarbon bore wells go up to deep uh, 1000 and 2000 meters, sir.
The concept of hybrid annuity project was that the land acquisition is the responsibility of the government. Then 40% of the cost of construction we are giving him as a grant in aid, and toll collection is also our responsibility. And for 60%, he has to take the loan from the bank and his investment. Now the problem is that <clears throat> when there was a problem, The banks support the sector. But when there are now no problems, bank are not in finally not in a position to support the sector. Sir, actually the <clears throat> HAM project, <clears throat> total project approved 123 HAM project. Cost involvement is 1 lakh 40,000 crores and uh, bank support we are getting only 47,000 crore.
Rajya Sabha में आज केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री रामविलास पासवान ने राज्यसभा सदस्य के तौर पर शपथ ली। गौरतलब है कि रामविलास पासवान को बिहार से राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुना गया है।
मैं रामविलास पासवान, जो राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित हुआ हूँ, सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगा। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगा तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाला हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगा। राम सर आगे फिर।
बधाई आपको।
Happy birthday.
Rajya Sabha में केंद्रीय उत्पाद शुल्क और सेवा कर से संबंधित सीएजी की रिपोर्ट संसदीय कार्य राज्य मंत्री मुरलीधर राव ने पेश की।
With your permission, Honorable Chairman, sir, on behalf of my colleague Sri Anurag Singh Thakur, I rise to lay on the table under Clause 1 of Article 151 of the Constitution a copy in English and Hindi of the report of the Controller and Auditor General of India for the year ended March 2018, Union Government, Department of Revenue, Indirect Taxes, Central Excise and Service Tax, Report number 4 of 2019.
हमारे संवाददाता पंचानन मिश्रा इस वक्त संसद परिसर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। सीधे रुख करते हैं पंचानन का। पंचानन, शून्यकाल, प्रश्नकाल दोनों ही सुचारू तरीके से यहाँ पर चले हैं। कौन से खास मुद्दे रहे जो छाए रहे?
देखिए, राज्यसभा की अगर बात करें तो सबसे पहले राज्यसभा में शून्यकाल की शुरुआत हुई। उसके बाद प्रश्नकाल में यहाँ पर क्लाइमेट चेंज को लेकर, साथ में देश में पानी के संकट को लेकर और डिफेंस के मैटर पर जो हाल में अरुणाचल प्रदेश में ए एन थर्टी टू जो एयरफोर्स का विमान था वो क्रैश हुआ, उन तीन को लेकर एक महत्वपूर्ण सवाल हुए।
जी।
सरकार ने यहाँ पर क्लाइमेट चेंज को लेकर ये आश्वासन दिया है कि पेरिस एग्रीमेंट के तहत जो काम चल रहा है, जल संकट पर ये सवाल, ये इस बात को फिर से दोहराया है कि 2024 तक सभी घरों में पाइप से जो पानी है वो पहुंचाया जा सकेगा। तो ये प्रश्नकाल और शून्यकाल बहुत बेहतर तरीके से चले। और अगर बात करें पोस्ट लंच की, तो आज जो महत्वपूर्ण एजेंडा यहाँ पर बिल के रूप में लगा हुआ है वो जम्मू कश्मीर पर उस पर उसका पूरा फोकस होगा। जम्मू कश्मीर में जो इंटरनेशनल बॉर्डर है उसके पास रहने वालों को तीन फीसदी रिजर्वेशन मुहैया कराने से जुड़ा जो बिल है लोकसभा से पारित हो चुका है, राज्यसभा में डिस्कस होगा। साथ साथ राज्यसभा में ये भी स्टेचुरी रेजोल्यूशन भी आएगा। वो जम्मू कश्मीर में जो राज्यपाल शासन है, यानी राष्ट्रपति शासन, उसकी जो अवधि है वो छः महीने के लिए बढ़ाने से जुड़ी मंजूरी होगी। तो गृह मंत्री अमित शाह इसको रखेंगे।
जी
दोनों पर डिस्कशन जो है वो साइमल्टेनियस होगा, यानी एक साथ डिस्कशन चलेगा और जो एक अहम मुद्दे जम्मू कश्मीर को लेकर हैं वो उठ सकते हैं। लोकसभा में जैसा कि बताया था उन्होंने गृह मंत्री अमित शाह ने कि इस साल के आखिरी तक चुनाव होने की वहाँ पर संभावना है, विधानसभा चुनाव। तो ये सारे मुद्दे वहाँ पर उठेंगे और नजर रहेगी कि डिस्कशन किस तरह का होता है। अंकिता।
चलिए पंचानन, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। और आज राज्यसभा की कार्यवाही शुरू होते ही सदस्यों ने सभापति एम वेंकैया नायडू को उनके जन्मदिन की बधाई दी। सभापति एम वेंकैया नायडू के बधाई देने के लिए सभी सदस्यों का आभार जताया और शुक्रिया अदा किया।
Thank you. Thank you all. Thank, thank, thank you all.
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू को बधाई दी है। राष्ट्रपति ने ट्वीट किया है कि आप सदा स्वस्थ रहें और लंबे समय तक राष्ट्र की सेवा करते रहें। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उपराष्ट्रपति को बधाई देते हुए उनके उल्लेखनीय कामों का जिक्र किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एम वेंकैया नायडू की अच्छी सेहत और दीर्घ आयु की कामना की है। उपराष्ट्रपति ने राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री समेत सभी सहयोगियों का जन्मदिन पर बधाई देने पर धन्यवाद प्रकट किया। उपराष्ट्रपति ने ट्वीट किया कि राष्ट्रीय जीवन में अपने संवैधानिक दायित्वों के निर्वहन में आप जैसे शुभाकांक्षी सहयोगियों की शुभकामनाएँ भविष्य में भी मेरे लिए प्रेरणा स्रोत रहेंगी। दोनों सदनों के एजेंडे में आज कई अहम विधेयक शामिल हैं। राज्यसभा में आज जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन विधेयक 2019 सदन की कार्यसूची में शामिल है। इसके जरिए राज्य में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास रहने वालों को भी वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास रहने वालों की तरह ही आरक्षण का लाभ देने का प्रावधान है। ये विधेयक लोकसभा से पहले ही पारित हो चुका है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन बढ़ाने से जुड़ा संविधिक संकल्प भी आज सदन में पेश करेंगे। इसके अलावा होम्योपैथी केंद्रीय परिषद के पुनर्गठन की अवधि एक साल से बढ़ाकर दो साल करने के प्रावधान वाले विधेयक पर भी आज राज्यसभा के एजेंडे में शामिल है। तमिलनाडु से राज्यसभा की छह सीटों के चुनाव के लिए अधिसूचना के साथ ही आज से नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नामांकन की आखिरी तारीख 8 जुलाई है। 9 जुलाई को नामांकन पत्रों की जाँच होगी और 11 जुलाई तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। जरूरत पड़ने पर 18 जुलाई को मतदान होगा। तमिलनाडु से राज्यसभा के पाँच सदस्यों का कार्यकाल 24 जुलाई 2019 को पूरा होने जा रहा है। वहीं कनिमोझी के लोकसभा के लिए निर्वाचित होने के कारण एक सीट खाली हुई है।
जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ इलाके में एक मिनी बस की गहरी खाई में गिरने से 34 से ज्यादा लोगों की मौत हो गई, जबकि 17 से अधिक लोग घायल हो गए। घायलों को पास के अस्पताल में भर्ती करवाया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। वहीं दूसरी तरफ इस मामले की जांच के आदेश दे दिए गए हैं। किश्तवाड़ हादसे पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट करके किश्तवाड़ में हुई सड़क दुर्घटना में हताहत लोगों तथा उनके शोक संतप्त परिजनों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की है। साथ ही उन्होंने दुर्घटना में घायल लोगों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना की है। उन्होंने कहा है कि स्थानीय प्रशासन प्रभावित लोगों और परिजनों को राहत प्रदान करने में मदद करे। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस हादसे पर दुख जताया। उन्होंने मृतकों के प्रति अपनी संवेदना प्रकट की और घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना की है। इस हादसे में मारे गए लोगों के प्रति गृह मंत्री अमित शाह ने भी अपनी संवेदना प्रकट की है। उन्होंने कहा है कि किश्तवाड़ सड़क हादसे में मारे गए लोगों में से मैं व्यथित हूं। अमित शाह ने मृतकों के परिजनों के प्रति अपनी संवेदना व्यक्त की और घायलों के जल्द ठीक होने की प्रार्थना की। देश में जल संकट से निपटने के लिए केंद्र सरकार ने युद्ध स्तर पर अभियान शुरू कर दिया है। अगले पांच साल में हर घर को नल से जल मुहैया कराने की दिशा में बड़ा कदम उठाते हुए सरकार आज से सभी राज्यों में महत्वाकांक्षी जल शक्ति अभियान शुरू करने जा रही है। इस अभियान का प्रभावी क्रियान्वयन सुनिश्चित करने के लिए सरकार ने पानी
वाटर कंजर्वेशन करें।
केंद्र सरकार का लक्ष्य 2024 तक घर घर तक नल से पानी सप्लाई मुहैया कराने का है, जिसके लिए जल संरक्षण और भूजल स्तर को बढ़ाने के लिए कवायद की जा रही है। अनु दीवान, Rajya Sabha TV.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से जल संरक्षण के लिए जन आंदोलन शुरू करने का आह्वान किया है। मन की बात कार्यक्रम में उन्होंने लोगों से जल की एक एक बूंद बचाने का आग्रह किया। उन्होंने कहा कि जल संरक्षण के लिए जागरूकता अभियान शुरू किया जाना चाहिए, जिसमें न सिर्फ जल संबंधी समस्याओं पर ध्यान दिया जाए बल्कि पानी बचाने के तरीकों का प्रचार प्रसार भी किया जाए। प्रधानमंत्री ने जल संरक्षण के संबंध में जानकारी देने के लिए हैशटैग जन शक्ति फॉर जल शक्ति का इस्तेमाल करने को भी कहा। प्रधानमंत्री ने जल संरक्षण पर जोर देते हुए देशवासियों से इसे स्वच्छता आंदोलन की तरह जन आंदोलन में बदलने की अपील भी की।
जल की महत्ता को सर्वोपरि रखते हुए देश में नया जल शक्ति मंत्रालय बनाया गया है। इससे पानी से संबंधित सभी विषयों पर तेजी से फैसले लिए जा सकेंगे। जल संरक्षण के लिए एक जन आंदोलन की शुरुआत करें। हम सब साथ मिलकर पानी की हर बूंद को बचाने का संकल्प करें। पानी की एकएक बूंद को बचाने के लिए एक जागरूकता अभियान की शुरुआत करें। इसमें पानी से जुड़ी समस्याओं के बारे में बताएँ। साथ ही पानी बचाने के तरीकों का प्रचारप्रसार करें।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने आज डॉक्टर्स डे के मौके पर दिल्ली मेडिकल एसोसिएशन के शिष्टमंडल से मुलाकात की। ये मुलाकात उपराष्ट्रपति आवास पर हुई। उपराष्ट्रपति ने कहा कि सस्ती स्वास्थ्य सेवा को गरीब वर्गों तक पहुंचाना महत्वपूर्ण है। उपराष्ट्रपति ने जोर दिया कि डॉक्टर अपने अपने इलाकों में आसपास के शिक्षण संस्थानों का दौरा करें और जीवन शैली से जुड़ी बीमारियों के दुष्प्रभावों के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करें।
I also compliment all the doctors for their service in building a healthy India, and I urge upon them to treat downtrodden sections with compassion and empathy. Doctors are always treated as next to God by the common people. So doctors, while serving the people, they should remember this and then give their best to the people, not only sympathy, but there should be empathy also.
देश में जीएसटी व्यवस्था लागू हुए दो साल पूरे हो गए हैं। केंद्र सरकार आयकरदाताओं की तरह अप्रत्यक्ष कर व्यवस्था में आज से दो सरल रिटर्न प्रणाली का आगाज कर रही है। ऐसे में कारोबारी भी सरल आयकर रिटर्न फॉर्म सहज सुगम की तरह आसानी से रिटर्न भर सकेंगे, जो शुरुआत में प्रायोगिक आधार पर चलेगा और एक अक्टूबर से पूरी तरह से प्रभावी होगा। 30 जून 2017 और 1 जुलाई की मध्यरात्रि को संसद के सेंट्रल हॉल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और तत्कालीन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने जीएसटी की शुरुआत की थी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने जीएसटी के दो साल पूरे होने पर देश के नागरिकों, उद्यमियों को कर प्रशासकों का अभिनंदन भी उन्होंने किया है। उन्होंने ट्वीट किया कि जीएसटी से एक देश, एक कर, एक बाजार की अवधारणा सत्य हुई है। प्रतिवर्ष राजस्व में वृद्धि हुई है और अर्थव्यवस्था में पारदर्शिता बढ़ी है। नागरिक के रूप में हमारा कर्तव्य है कि हम इस कर सुधार को सफल बनाने में सहायक बने। और अब बात करते हैं अमरनाथ यात्रा की। जम्मू कश्मीर में पवित्र अमरनाथ यात्रा आज से शुरू हो गई है, जो कि 15 अगस्त तक चलेगी। यात्रा की सुरक्षा के लिए जम्मू कश्मीर सरकार, सुरक्षा बलों और केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पुख्ता इंतजाम किए हैं। पवित्र गुफा में बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए पहला जत्था आज सुबह रवाना हो गया। भारी सुरक्षा बंदोबस्त के बीच आज सुबह अमरनाथ यात्रियों का पहला जत्था पहलगाम बेस कैंप से बाबा बर्फानी के दर्शन के लिए निकल पड़ा। और इस दौरान सुरक्षा के भी व्यापक इंतजाम किए गए ताकि किसी तरह की अप्रिय घटना सामने ना आए। आपको बता दें कि पाकिस्तान के साथ सख्त रुख अपनाने और घाटी में आतंकियों की सफाई के लिए चल रहे ऑपरेशन ऑल आउट के मद्देनजर इस बार अमरनाथ यात्रा को लेकर सुरक्षा एजेंसियां अतिरिक्त सतर्कता बरत रही हैं।
दुनिया भर में प्रसिद्ध जगन्नाथ यात्रा इस साल 4 जुलाई से शुरू होने जा रही है। पुरी के जगन्नाथ मंदिर का बहुत ही महत्व है। ये देश के प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है, जहां पर हर एक साल भारी संख्या में श्रद्धालु भगवान जगन्नाथ के दर्शन के लिए पहुंचते हैं। हाल ही में फोनी तूफान ने यहां भारी तबाही मचाई थी, जिसकी वजह से यहां काफी नुकसान पहुंचा। हालांकि रथ यात्रा को लेकर यहां के लोगों का जोश तूफान पर भी भारी है।
पुरी में हर साल जगन्नाथ रथ यात्रा आषाढ़ के महीने में शुरू होती है। इस रथ यात्रा में भगवान जगन्नाथ के साथ उनके बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा रथ में विराजमान होकर निकलते हैं। दुनिया भर से लाखों श्रद्धालु इसमें शामिल होने आते हैं।
और हम बाबा के दर्शन करने आते हैं और हर साल रथ यात्रा में लाखों श्रद्धालुओं की जो भीड़ रहती है उसमें बहुत ही अच्छी यहाँ की सुविधाएं होती हैं और भगवान की हमेशा कृपा रहती है। और मैं ये कहता हूँ सभी लोगों पे प्रभु की कृपा बनी रहे और यहाँ पे लाखों में भीड़ जितनी जो जुड़ती है बाबा के दर्शन करने के लिए यहाँ लोग आते हैं और यहाँ का मौसम और सारी चीजें बहुत बढ़िया हैं।
रथ यात्रा के दौरान भीड़ को काबू करने के लिए करीब 8000 पुलिसकर्मियों को मंदिर के पास तैनात किया गया है। पुलिस शहर में हर रास्ते पर वाहनों की चेकिंग कर रही है और सीसीटीवी के जरिए नजर रखी जा रही है।
चार आईजी और एक एडिशनल डीजी जो ये अरेंजमेंट का विभिन्न दिग है उसको सुपरवाइज करेंगे। हमारा 12 एसपी रैंक ऑफिसर, करीब 40 एडिशनल एसपी रैंक ऑफिसर, 100 इंस्पेक्टर, 75 डीएसपी, 155 प्लाटून फोर्स जिसपे हमारा रैपिड एक्शन फोर्स सीआरपीएफ का वो तैनात रहेंगे। उड़ीसा स्टेट का उड़ीसा स्विफ्ट एक्शन फोर्स भी तैनात रहेंगे और करीब 2400 होमगार्ड भी तैनात रहेंगे। पूरा करीब 8000 के करीब पुलिसमैन इस पूरे बंदोबस्त में रहेंगे।
यहाँ करीब 190 डॉक्टरों को और 30 एम्बुलेंस को भी तैयार रखा गया है। मेडिकल केयर की सुविधा के साथ पर्यटकों के लिए शौचालयों की व्यवस्था की जा रही है। लोगों की सुविधा के लिए एक सौ चौरानवे स्पेशल ट्रेनें चलाई जा रही हैं।
सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से ऑलमोस्ट 175 एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट तैनात रहेंगे। डॉक्टर्स की तरफ से मेडिकल फ्रेटर्निटी इस क्राउड को हैंडल करने के लिए हेल्थ इश्यूज़ पे 25 स्पेशलिस्ट बुला रहे हैं। ऑलमोस्ट 190 डॉक्टर्स आते हैं, नॉर्मल डॉक्टर्स आउटसाइड डिस्ट्रिक्ट से, और 400 पैरामेडिक्स आते हैं। लगभग 30 के आसपास एम्बुलेंस की तैनाती होती है, स्पेशली पूरे टाउन में प्लस मेन ग्रांड रोड के ऊपर।
रथ यात्रा के दौरान भगवान जगन्नाथ, बलभद्र और सुभद्रा के रथों को रस्सों से खींचकर गुंडीचा मंदिर तक ले जाया जाता है, जहां कुछ दिन रहने के बाद भगवान वापस जगन्नाथ मंदिर लौटते हैं।
जगन्नाथ यात्रा को लेकर लोगों में काफी उत्साह है। यात्रा को सुरक्षित बनाने के लिए प्रशासन ने करीब 8000 पुलिसकर्मियों की तैनाती मंदिर के आसपास के इलाकों में की है। वहीं सीसीटीवी से पूरे शहर पर नजर रखी जा रही है। एम्बुलेंस और फायर ब्रिगेड को हाई अलर्ट पर रखा गया है। पुरी से कैमरा पर्सन सुधांशु के साथ मिहिर पांडे, Rajya Sabha TV.
और अब बात करते हैं क्रिकेट वर्ल्ड कप की। आईसीसी विश्व कप में कल मेजबान इंग्लैंड ने टीम इंडिया को 31 रनों से हरा दिया। टीम इंडिया के टूर्नामेंट में ये पहली हार है। इंग्लैंड ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में सात विकेट पर तीन सौ सैंतीस रन बनाए। जॉनी बेयरस्टो ने 111, बेन स्टोक्स ने उन्नासी रन बनाए। टीम इंडिया के लिए मोहम्मद शमी ने पाँच विकेट लिए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया 50 ओवर में पाँच विकेट पर 306 रन ही बना सकी। रोहित शर्मा ने 102 और विराट कोहली ने छियासठ रन की पारी खेली। बेयरस्टो को शानदार पारी खेलने के लिए मैन ऑफ द मैच चुना गया। विश्व कप में आज श्रीलंका का मुकाबला वेस्टइंडीज से होगा। दोनों टीमें आज दोपहर तीन बजे चेस्टर ली स्ट्रीट के रिवर साइड मैदान पर आमने सामने होंगी। आजाद हिंद फौज के गोरखा सैनिक शहीद दुर्गामल की आज जयंती है। उनका जन्म 1 जुलाई 1913 के को देहरादून में हुआ था। उन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। संसद भवन में दुर्गामल को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि दी गई। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।